नमस्कार दोस्तों, आज मैं बना रही हूँ मकर संक्रांति की फेमस दो recipes, दही चूरा और खिचड़ी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम खिचड़ी की तैयारी करेंगे। मैंने डेढ़ कप चावल लिए हैं, ये बासमती चावल नहीं है, आप कोई भी चावल ले सकते हैं। और आधा कप काली उड़द की दाल ली है, आप चाहें तो इसमें और भी दाल ऐड कर सकते हैं। वैसे काली उड़द की दाल की खिचड़ी का इस दिन बहुत महत्व है। अब दाल और चावल दोनों को दो से तीन पानी अच्छे से धोएंगे। यहाँ दाल चावल को धो लिया है, तब दाल चावल को 10-15 मिनट के लिए छोड़ देंगे। अब हम दही चूरा की तैयारी करेंगे। तो मैंने यहाँ एक कप मिडिल साइज का चूरा लिया है। अब इसे धोएंगे। चूरे को भी धोकर साफ कर लिया है। अब इसमें आधा कप दूध ऐड करेंगे। इस टाइम पे चूरे में दूध ऐड करना ऑप्शनल है। चूरे को सॉफ्ट करने के लिए मैंने इसमें डाला है। अभी चूरे को साइड में रखेंगे और इसके लिए हम दही तैयार करेंगे। यहाँ मैंने एक cup dahi लिया है। दही बिल्कुल भी खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब इसे अच्छे से फेंटेंगे। अब इसमें मैं दो tbsp gud डाल रही हूँ। ये गुड़ का पाउडर है, आप गुड़ को ग्रेट करके भी डाल सकते हैं। अब गुड़ के पाउडर को दही में अच्छे से मिलाएंगे और अब इसमें थोड़ी सी किशमिश और बादाम फ्लेक्स डालेंगे। dry fruits डालना इसमें पूरी तरह से ऑप्शनल है, क्योंकि authentic दही चूरा में ये सब नहीं डाला जाता। दही रेडी है तो बाकी का प्रोसेस बाद में करेंगे और अभी हम गैस के तरफ चलते हैं। तो खिचड़ी बनाने के लिए गैस पे मैंने कुकर चढ़ाया है और उसमें चार tbsp refined oil डाला है। आप चाहें तो घी भी डाल सकते हैं, मैं बाद में घी ऐड करूंगी। तेल के गरम होते ही एक टीस्पून जीरा डालेंगे। जीरा के चटकते ही इसमें प्याज और हरी मिर्च डालेंगे। तो मैंने दो प्याज को बारीक चॉप करके डाला है। वैसे तो urad dal की खिचड़ी जीरा और हींग से छौंक कर सिंपल बनाई जाती है, लेकिन मैं इसे एक अलग ट्विस्ट के साथ बना रही हूँ। मैं पालक urad dal की खिचड़ी बना रही हूँ। अब इसमें एक tbsp लहसुन अदरक का पेस्ट डालेंगे। अब चार से पाँच मिनट प्याज को सौते करेंगे। अब इसमें गाजर डालेंगे। तो मैंने एक गाजर को छोटे साइज में काट के डाला है। एक कप मटर डालेंगे। आप अपने पसंद की कोई भी सब्जी खिचड़ी में ऐड कर सकते हैं। अब इसमें टमाटर डालेंगे। तो एक बड़े टमाटर को मीडियम साइज में काट के डाला है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। तो एक tbsp हल्दी पाउडर, एक tbsp धनिया पाउडर, एक tbsp kashmiri lal mirch और थोड़ा सा नमक डालेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से चलाएंगे। अब मैंने इसमें एक tbsp पाव भाजी मसाला डाला है। पाव भाजी मसाला डालना इसमें ऑप्शनल है, आप इसकी जगह किचन किंग मसाला भी डाल सकते हैं। अब मैं इसमें पालक ऐड कर रही हूँ। तो ये 200 ग्राम पालक है जिसे मैंने अच्छे से धोकर साफ करके काट लिया है। अब सारी चीज़ों को बढ़िया तरीके से मिक्स करेंगे और अब बर्तन को 2-3 मिनट के लिए कवर कर देंगे। तीन मिनट के बाद ढक्कन हटाएंगे और देखिए यहाँ पे सब्जियाँ अच्छे से मिक्स हो गई हैं। तो अब इसमें हमने जो दाल चावल भिगोया था उसे ऐड कर देंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिलाएंगे। दोस्तों, मकर संक्रांति वाले दिन डिफरेंट डिफरेंट टाइप की खिचड़ी बनाई जाती है। कहीं खिचड़ी के साथ मूंग के मुंगोड़े बनाए जाते हैं तो कहीं कद्दू या आलू गोभी मटर की सब्जी बनाई जाती है। अब हम खिचड़ी में पानी ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे पाँच कप पानी डाला है। आप खिचड़ी में पानी की मात्रा अपने हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब कुकर का ढक्कन लगाकर कुकर में दो सीटी लगाएंगे। तो मैं गैस की फ्लेम लो रखूंगी और लो फ्लेम पे ही दो सीटी लगाएंगे। कुकर में दो सीटी लग गई है, ये दूसरी सीटी है तो गैस ऑफ कर देंगे और इसका प्रेशर निकलने देंगे। कुकर का प्रेशर निकल गया है तो इसे खोल लेंगे और ये देखिए खिचड़ी की कंसिस्टेंसी एकदम परफेक्ट है। तो अब इसमें थोड़ी सी हरी धनिया डालेंगे और अब इसका एक तड़का तैयार करेंगे। तड़का पैन को मैंने गैस पे चढ़ा दिया है और इसमें हम दो चम्मच घी डालेंगे। घी गरम हो गया है तो मैंने इसमें आठ से दस लहसुन चॉप करके डाले हैं। इस तरह से खिचड़ी में लहसुन का तड़का बहुत अच्छा लगता है। अब लहसुन को गोल्डन ब्राउन कर लेंगे। लहसुन ब्राउन हो गए हैं तो गैस ऑफ कर देंगे और अब इसमें हम थोड़ी सी हींग डालेंगे, एक खड़ी लाल मिर्च डालेंगे और थोड़ी सी कश्मीरी लाल मिर्च डालकर मिक्स कर लेंगे। तड़का रेडी है तो इसे खिचड़ी में लगा देते हैं। तड़का लगाते ही खिचड़ी में से बहुत अच्छी खुशबू आ रही है। खिचड़ी रेडी है तो हम थाली लगा लेते हैं। थाली में इस तरह से एक साइड पे खिचड़ी सर्व करेंगे और दूसरे साइड पे दही चूरा सर्व करेंगे। अब खिचड़ी के साथ मैंने मूली के पत्ते की चटनी रखी है। इसका वीडियो मेरे चैनल पे अपलोड है, आप आई बटन क्लिक करके देख सकते हैं। अब पापड़ रखेंगे और ये वही तिल के लड्डू हैं जिसे मैंने लास्ट वीडियो में बनाया था। इसके साथ गुड़ की चिक्की रखी है। अब दही चूरा को पिस्ता और बादाम फ्लेक्स से गार्निश करेंगे और इसे रसमलाई वाला लुक देंगे। और ये मकर संक्रांति special थाली तैयार है। कमेंट करके बताइएगा आपको कैसी लगी। दोस्तों, अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगते हैं तो वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करिए और सब्सक्राइब करिए। धन्यवाद।